जिस बंदे को जो चाहिए अगर उससे आप कनेक कर दो उसको जो आपको चाहिए तो बंदा मोटिवेटेड हो जाएगा वो काम करने के लिए अगर आप उसको फोर्स कर रहे हो वो करने के लिए जो आप चाहते हो या आपको लगता है कि ये करना आपके लिए और उसके लिए सही है और आप उसको मोटिवेट कर रहे हो ये ग्यान दे करके तो वो मोटिवेट नहीं होगा जो उसको चाहिए अपनी लाइफ से हो सकता है वो बिल्कुल अलग हो उससे जो आपको चाहिए तो आप एक से लाख उसको मोटिवेट नहीं कर सकते बट अगर आपको समझ आ जाए कि उसको क्या चाहिए अपनी लाइफ से और उसको आप कनेक कर दो उससे जो आप चाहते हो, तो वो भी मोटिवेट हो जाएगा, आप भी मोटिवेट हो जाओगे. For example, जो मैं अपने एक फ्रेंड को लेकर के गया था, मां मुल्टी लेवन मार्केटिंग कमपनी में, जोइनिंग फीस बहुत थी, that was around 70,000. तो 70,000 किया, 70 रुपे भी कोई नहीं देता इसकी रेट में किसी को, तो उसने एक मिनिट नहीं लगाया है, एकदम से दे दिया, क्यों, व्योंकि अगर मैं उसको बोलता कि यहां पर जॉइन कर ले, यहां पर इतना पैसा आएगा, इतना यह होगा, वो होगा, उसमें इंट्र और बढ़िया पोटफोलियो कम से कम 50,000 रुपे, लाख रुपे किसे कम का नहीं बनेगा, वो पैसा कहां से आएगा, बंबे तु जाएगा, स्ट्रगल करने के लिए, एक साल तक तेरे घरवाले तरको सपोर्ट नहीं करेंगा, उसके लिए तुझे पैसा चाहिए, कितना प कर दिया, इस काम से, कि मॉडलिंग में तु सकस्फूल तब हो पाएगा, जब तु ये करेगा, तो तु तु झरे इंडिपेंडेंट होना है, षैसा ये पैसा तेरे पास में होगा, तो तु अरू अराम से जा सकता है, ति तेरे घरवाले तुझे मना na ही करेंगे, ऐसे सोच है एक husband-wife के relationship में भी यह सच है if you are a husband तो आपको समझना बढ़ेगा आपकी wife को क्या चाहिए वो कब समझ सकते हो जब आपका ध्यान वहाँ से हटे कि मुझे क्या चाहिए हम इतना जादा entangled होते हैं अपने dreams में, अपने ambitions में, अपने goals में कि हम देखी नहीं पाते कि सामने वाले के dreams क्या है, सामने वाले के ambitions क्या है, सामने वाले के goals क्या है हम इतना फसे होते हैं उसमें जो हमको चाहिए इतना जादा selfish होते हैं इतना हम self-centered होते हैं 24 गंटे बस अपने बारे में सोच रहे होते हैं सुबह से रात तक कि हम कभी देखी नहीं पाते हैं कि सामने वाले को क्या चाहिए अगर हमारा interest इसमें होगा मुझे क्या चाहिए जिसे कोई salesman आपके पास आया insurance plan बेचने के लिए उसका interest इसमें है कि मुझे क्या चाहिए तो वो नहीं बेच पाएगा बट अगर वो समझ जाए कि आपको क्या चाहिए आपकी need क्या है आपकी सोच क्या है आपके अंदर किस तरह के डर है ठीक है आपकी problems क्या है उसको अगर वो देख पाए और उसी language में बात कर पाए उसको ये लगे कि मतलब वो बड़े अराम से connect कर जाएगा और जहां वो connect कर गया वो फिर एक दिन के लिए नहीं जुड़ेगा वो हमीशा के लिए जुड़ जाएगा अब उसका interest में नहीं है जितने कम आप selfish हो उतने ही अच्छे आप leader हो को का अब そう पूा का ऑख़े जूद हो नहीं है बड़े principle हो जूब नहीं हो नहीं है नहीं है